हम लोग सर अलवर राइस्थान से आएं और तीसरी बार चांदनी चौक आ रहे हैं लगवाग 6-7 साल की डूरेशन में तो अभी तीसरी बार जब यहां सर हमने सड़कों की कंडिशन देखी ना पुरानी दिल्ली की तो मुझे अब तक मतलब ऐसा मैसूस होता था कि शायद हम पिछली जगह पर रह रहे हूँ पर आज लग रहा है कि अर दिल्ली शायद हमारे शाहर से भी ज़्यादा पिछड गया हो मतलब गंद की की चड़ ऐसा हाल देखकर मुझे लगा कि चांदनी चौक को अगर सरकार टूरिस्ट प्लेस बनाने का सोच रही है तो क्या विजन लेकर सोच रही है जब बेसिक इंफ्राइस्ट्रेक्चरी अपन यहां डवलप नहीं कर पा रहे अगर हो सकता है शुरू आती एक दो किलो मीटर इन्हों ने चमका दिये हो तो बाद में जो अंदर की गलिया है जो पुरानी गलिया जिनको देखने आते हैं टूरिस्ट उनकी कंडिशन अगर आप देखोगे तो मतलब कस्बों की भी सड़के शायद यहां से ज़्यादा ब बड़ी निराशा हुई मुझे तो इसरी बार आएं इससे पहले कुछ अच्छा नहीं था यहां पर उससे पहले सर एक्चुल में क्या है शुरू का जो मैं बता रहूं दो तीन किलो मीटर का जो में स्ट्रेच है उसको तो इन्होंने अच्छा डवलप कर दिया पर जो नाली में सड़क है सड़क में नाली है यह डिफ्रेंशेट करना बड़ा मुश्किल है तो यह चीज आपको भी ऐसा लगता है क्योंकि कीछड़ी कीछड़ देखिया तो तीन साल में ही हमने वो जो कंपेर किया मतलब एक होता है कि हम सोचते है कि आर और बढ़िया बैतर मेर दिल्ली एक वेले अपने शहर नहीं है यह पूरे भारत को रिप्रेजेंट करती है मतलब अगर बात हो तो कि भाई अगर चाइना की बात करें तो बीजिंग तो ऐसे ही जब भारत की बात करते हैं तो दिल्ली की सड़के अगर कस्बों की सड़क से भी खराब कंडिशन में आजाएंगी तो फिर आप सोचें कि यह मतलब हमारा एक क्या एक चेहरा चरित्र पेश करेगा वर्ल लेवल पे अपने कामों को लेकर जंता के बीच में आपको लगता है कि वैसा जमीनी इस्तिप्रट नहीं हो रहा है मुझे तो नहीं देखा है कि मैंने तो अभी छोटे से एरिया में तीन-चार किलो मीटर में देखा है तो वह चीज मुझे नहीं दिखी अब वह सकता है वह फिरी रेवडियां बाट रहे हो सब कुछ कर रहे हो पबलिक उसे संतुस्ट हो पर जो बेसिक चीज होती है जो एक सरकार को करनी चाहिए कि यह सड़के अच्छी आलत में जो यहां का ड्रेनेज अच्छा हो तो वह नहीं दिखा सर्मिर को यह आप महिला हैं आप से एक बात करना चाहूंगा बेंगॉल के अंदर में जो हुआ है डॉक्टर के साथ क्या करना चाहेंगे आप क्या कहें कुछ बड़ी नहीं है तो पूरा भारत को शर्मशाग कर दिया उन्होंने मतला लेडिंज की कहीं भी सुरक्षा नहीं है आप कहीं भी चाह दिल्ली हो चाह मुंबई हो चाह कोल करता हो इसके लिए एक्शन लेना पड़ेगा सरकार को या फिर आम जनतां को भी सब कोई तो है जिसके उसको पता है कि वो करके और निकल रहा है वो मतलब फ्रीडम है उसके पीछे उसको कोई ड़ नहीं है वो कर रहा है खुले आम कर रहा है तो उसके पीछे कोई है या तो गवर्मेंट का हाते या फी कोई थर्ड परसन का हाते तो यह चीत देखना है कि उसक है पानूर्स और सकत बनाने की जीरूरत है तो बैसे सब्सक्राइब यह रहे हैं कुणीशन को डिनक्राइब करना चródवल